नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel पर। सबसे पहले दोस्तों, आज मैं आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं। आप सभी लोगों के सहयोग से, आप सभी लोगों के प्यार से अपना जो चैनल है वो 10,000 सब्सक्राइबर का आंकड़ा पार कर चुका है और निश्चित तौर पर अपना जो चैनल है बहुत सारे आंकड़े ऐसे ही पार करता रहेगा। इसके लिए आपका प्यार और सहयोग बना रहे। आप इसी प्रकार से हमारे वीडियोज़ को देखते रहे और जो ज़रूरतमंद हैं, जो पशुपालक हैं, जो नए प्रैक्टिशनर हैं, उनके साथ इन वीडियोज़ को शेयर करते रहें ताकि लोगों को ऑथेंटिक जो जानकारी है, जो प्रमाणिक ज्ञान है वो मिल सके। किसी प्रकार के मिसकंसेप्शन, भ्रांतियां या गलत नॉलेज से उनको अपन बचा सके। यही हमारे चैनल का उद्देश्य है और इसी उद्देश्य के साथ अपन आगे बढ़ रहे हैं। तो निश्चित तौर पे आप सभी का प्यार और सहयोग इसी प्रकार से बना रहेगा और हमारा जो चैनल है वो बहुत आगे तक पहुँच जाएगा। तो दोस्तों, आज का ये वीडियो रहेगा, इसमें अपन बात करने वाले हैं हमारे ही YouTube परिवार के एक साथी हैं भूरा जी पहलवान, जिन्होंने कमेंट किया है कि सर मेरी भैंस की योनि से पेशाब के साथ कुछ ऐसा स्त्राव आता है जिसकी वजह से उसका जो पीछे का पोर्शन है वल्वार लिप से अडर तक का, वो एकदम वाइटिश हो जाता है। ऐसा कुछ पाउडर जैसा वहाँ पे आता है, सफ़ेद रंग का पाउडर होता है जिसकी वजह से पूरी जो सरफेस है वहाँ की वो एकदम सफ़ेद हो जाती है। तो बिल्कुल ये जो कमेंट है इन्होंने बहुत ही अच्छा कमेंट किया है। कई लोगों में इससे लेकर कई तरह की भ्रांतियां इससे जुड़ी हुई है। फील्ड में ऐसी कंडीशन बहुत ज़्यादा अपने को देखने को मिलेगी जहां पे लोग इसको लेकर कई प्रकार की भ्रांतियां फैलाते हैं या कई तरह की मिसकंसेप्शन यानी गलत जानकारी लोगों को देते हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में अपन जो भी सारे कन्फ्यूजन है इससे रिलेटेड उसको दूर करेंगे। तो सबसे पहले जो भी लोग, जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो अपना सपोर्ट बिल्कुल दिखाइए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि इसी प्रकार के उपयोगी ज्ञानवर्धक एवं ऑथेंटिक जानकारी वाले वीडियोज़ सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो दोस्तों, आज का वीडियो अपन शुरू करते हैं। जो वाइटिश डिस्चार्ज होता है यूरिन में वो क्या है, सबसे पहले उसको अपन आइडेंटिफाई करने की कोशिश करते हैं कि वो होता क्या है। तो देखिए दोस्तों, जो वाइटिश डिस्चार्ज है वो होता है यूरिन की पीएच या यूरिन की कंसंट्रेशन में चेंज होने की वजह से जो साल्ट होते हैं बॉडी के वो अपने को वहाँ पे देखने को मिलते हैं। वो जो साल्ट है यानी लवण या नमक बोल सकते हैं सादा भाषा में, उसकी वजह से वो जो सरफेस है वो एकदम सफ़ेद सी हो जाती है। वो जो साल्ट वहाँ पे निकलता है, जैसे सोडियम क्लोराइड भी हो सकता है, उसमें कैल्शियम और फास्फोरस के भी साल्ट हो सकते हैं, उनकी वजह से वो सरफेस है वो वाइटिश हो जाती है। ठीक है, अब ये क्या कोई बीमारी है, इससे कैसे बचा जाए? तो ये कोई बीमारी नहीं है। जो एनिमल की जो फीडिंग होती है या वाटरिंग होती है, पानी कितना पी रहा है, या कितना दूध दे रहा है, दूध दे रहा है या नहीं दे रहा, इन सारी कंडीशंस पे ये चीज़ डिपेंड करती है। तो अगर जानवर को प्रॉपर तरीके से अपन पानी पिलाएंगे, रेगुलर उसकी डीवर्मिंग कराएंगे, उसको मिनरल सप्लीमेंटेशन अपन रेगुलर देंगे, तो इस प्रकार की दिक्कत अपने को देखने को नहीं मिलेगी या इस प्रकार की जो कंडीशन है वो नहीं देखने को मिलेगी। तो इसके लिए अपने को क्या करना है, रेगुलर डीवर्मिंग करवानी है और मिनरल मिक्सचर जानवर को अपने को रेगुलर देना है और उसको जो पानी की मात्रा है वो पर्याप्त होनी चाहिए। ठीक है, अगर यूरिन कंसंट्रेट होगा तो ये साल्ट अपने को ज़्यादा देखने को वहाँ पे मिलते हैं। तो यूरिन की जो कंसंट्रेशन है वो रेगुलेट होती रहे, इसके लिए पर्याप्त मात्रा में जानवर को अपने को पानी पिलाना है। अब कुछ भैंसें होती है जो पानी कम पीती है, उस कंडीशन में डीवर्मिंग और जो मिनरल सप्लीमेंटेशन अपन करेंगे उससे इसमें अपने को फ़ायदा होगा और जानवर है वो प्रॉपर तरीके से पानी पीने लगेगा। ठीक है, तो ये कन्फ्यूजन रहता है। अब इससे जुड़ी भ्रांति क्या रहती है लोगों में कि जो भैंस प्रेग्नेंट है या गाभिन जो भैंस होती है उसके यूरिन में इस प्रकार का वाइटिश जो पाउडर होता है वो डिस्चार्ज अपने को देखने को मिलता है। तो ये एक मिसकंसेप्शन है, एक भ्रांति है। वाइटिश जो डिस्चार्ज होता है या जो सरफेस सफ़ेद हो रही है पीछे की, उसका प्रेगनेंसी से कोई रिलेशन नहीं है। ठीक है, जो जानवर प्रेग्नेंट नहीं है उसमें भी ये कंडीशन अपने को देखने को मिल सकती है और जो प्रेग्नेंट है उस हो सकता है उसमें ये कंडीशन अपने को देखने को ना मिले। तो प्रेगनेंसी से इसका दूर दूर तक कोई नाता नहीं होता है, केवल यूरिन की कंसंट्रेशन की वजह से ऐसा देखने को अपने को मिलता है। धन्यवाद।